पे बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बात करते हैं कि जो lucknow university विश्वविद्यालय है उसके जो एग्जामिनेशन फॉर्म है ऑनलाइन किस प्रकार से फिलअप करेंगे। तो इसके लिए आपको सबसे पहले किसी भी मोबाइल या आप कहीं साइबर कैफ़े कहीं से भी आप फिल कर सकते हैं ये फॉर्म, जहाँ पर प्रिंट की व्यवस्था हो। तो आपको यहाँ पे यूनिवर्सिटी ऑफ लखनऊ आपको यहाँ पे टाइप करना है। टाइप करते ही ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म पे आपको क्लिक कर देना है। तो आपको यहाँ पे ऐसा डैशबोर्ड देखने को मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अन्य जानकारी के लिए आप हमें comment कर सकते हैं। तो इसके बाद एग्जामिनेशन पोर्टल पे आपको क्लिक कर देना है। तो इसके बाद आपको एक नया डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। अगर यहाँ पे आप पहले नोटिस यहाँ पे आपको एक बार देख लेना है ये, और अगर आप रीप्रिंट करना चाहते हैं फॉर्म को यहाँ पे रीप्रिंट कर सकते हैं, यहाँ पे आपका ये आपके लिए नहीं है। तो यहाँ पर अगर किसी प्रकार की अन्य कोई समस्या आती है आपको तो इन हेल्पलाइन नंबर पे आप फिल कर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और यहाँ पे ईमेल आईडी दी गई है किसी भी समस्या के लिए तो आप संपर्क कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे स्टूडेंट टाइप आपको चूज कर लेना है। तो आप अगर यहाँ पे रेगुलर तो रेगुलर सेलेक्ट कर लीजिए, बैक पेपर से हैं तो या एक्स हैं या इम्प्रूवमेंट से फिल करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे रेगुलर है वो सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद आपको कोर्स टाइप आपको यहाँ पे चूज कर लेना है, यूजी या पीजी। तो हम यहाँ पे यूजी एनईपी यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे सेलेक्ट कोर्स सेलेक्ट कर लेना है कि आप यहाँ पे किससे फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं, बीएससी बीकॉम या जो भी आप यहाँ पे आपका कोर्स है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो हम यहाँ पे बीए इसके यहाँ पे अब आपको यहाँ पे जो कॉलेज है वो एक बार आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है कि कौन सी कॉलेज आपकी है जिसमें आप एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं, जहाँ पर आपको यहाँ पे ये प्रिंट आउट सबमिट करने होंगे जाके। तो हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद अगर यहाँ पे आपके पास रोल नंबर है तो आप यहाँ पे रोल नंबर डाल दीजिएगा। कई बार अभी वर्तमान में क्या हो रहा है कि कुछ स्टूडेंट का यहाँ पे रोल नंबर आप डालते हो तो यहाँ पे आपका जो एक्सेस है वो यहाँ पे फील्ड बता रहा है या रोल नंबर नॉट फाउंड बता रहा है। तो कुछ एक दो दिन का वेट कीजिए, यहाँ पे वेबसाइट थोड़ी इरोवर चल रही है तो वो सही हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे हम यहाँ पे फॉर्म फिलअप करना बता रहे हैं। तो यहाँ पे <clears throat> यहाँ पे रोल नंबर आप डाल दोगे और सबमिट पे क्लिक करोगे तो आपका यहाँ पे एक्सेस मिल जाता है। तो आपको यहाँ पे आगे जो डैशबोर्ड आएगा वहाँ पर आपको ले चलते हैं। हमारे पास रोल नंबर नहीं है तो हम I don't have roll number पे क्लिक करके सबमिट पे क्लिक कर देते हैं। अब इसके बाद आपको यहाँ पे स्टूडेंट नाम आपको यहाँ पे फिलअप करना है। यहाँ पे आपको ब्लड ग्रुप आपका यहाँ पे फिल कर देना है कि कौन सा ब्लड ग्रुप है। इसके बाद पिताजी का नाम आपका यहाँ पे टेंथ की मार्कशीट के आधार पर आपको यहाँ पे फिलअप करना है या माता का नाम फिलअप करना है। अगर आपने यहाँ पे रोल नंबर से आपने सबमिट किया है तो आपका यहाँ पे ऑटोमेटिक ये सारी डिटेल्स, अधिकतर डिटेल्स फिलअप मिलेगी। यहाँ पे मोबाइल नंबर ऑटोमेटिक फिलअप मिल जाएंगे आपको। यहाँ पे अल्टरनेटिव नंबर अगर आपके पास अन्य कोई दूसरा मोबाइल नंबर है वो आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं, या अपने पिताजी का नंबर या किसी का भी नंबर आप गार्जियन का नंबर दे सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे जो ईमेल आईडी है वो आपको यहाँ पे फिलअप कर देनी है। डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे आपकी सेलेक्ट कर लेनी है, यहाँ पर कैलेंडर में देख के, ठीक है, यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेनी है। इसके बाद आपको यहाँ पे आधार नंबर आपको यहाँ पे दर्ज करनी होगी। आधार नंबर यहाँ पे अनिवार्य है। इसके बाद आपको यहाँ पे <clears throat> जो जेंडर वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, मेल हो या फीमेल हो, हम यहाँ पे मेल सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद कैटेगरी, कास्ट कैटेगरी में अगर आप ई डब्ल्यू एस, अल्पसंख्यक, O B C, S C, S T या जनरल से हैं तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिएगा। हम यहाँ पे ओ बी सी हैं। इसके बाद रिलीजियन, आपका धर्म कौन सा है वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। नेशनलिटी आपके यहाँ पे इंडियन आपको फिलअप करना है, ठीक है। <clears throat> अब इसके बाद आपको परमानेंट एड्रेस में आपका वो एड्रेस दर्ज करना है जहाँ पर आपके, जहाँ के आप स्थायी निवासी हैं। यहाँ पे स्टेट चूज कर लेना है, यहाँ पे सिटी और यहाँ पे आपके पिन कोड दर्ज कर देने हैं। इसके बाद आपको नीचे आना और यहाँ पे आपको जो करप्शन एड्रेस है यानी कि वर्तमान पता, अगर दोनों आपके यहाँ पे सेम है तो आप यहाँ पे दोनों पे सेम फिल कर सकते हैं और अन्यथा आप अन्य अलग अलग फिल कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे जो टेंथ को ट्वेल्थ क्लास की है उसकी आपको यहाँ पे डिटेल्स देनी होगी। यहाँ पे आपको बोर्ड का नाम, आपका कौन सा बोर्ड था वो आपको यहाँ पे फिलअप करना है। यहाँ पे रोल नंबर आपको यहाँ पे फिलअप कर देने हैं। पासिंग ईयर कौन सा ईयर था तो हमारा यहाँ पे पासिंग ईयर 2020 फिलअप कर देते हैं। इसके बाद टोटल मार्क्स जितने आपको प्राप्त किए थे ट्वेल्थ क्लास में वो आपको यहाँ पे फिल करना है और यहाँ पे कितने में से आपको मैक्सिमम मार्क्स थे वो आपको यहाँ पे फिलअप करना है। यहाँ पे कितने परसेंट आए वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है, ठीक है। इसी तरह से आपको यहाँ पे टेंथ क्लास की डिटेल्स फिल कर देनी है। इसके बाद आपको यहाँ पे सब्जेक्ट पेपर्स डिटेल चूज, यहाँ पे आपको सब्जेक्ट चूज करने होते सब्जेक्ट चूज करने होते हैं कि आप कौन से सब्जेक्ट लेना चाहते हैं। तो आपको यहाँ पे जो सब्जेक्ट चाहिए वो आपको यहाँ पे लिस्ट में से आपको चूज कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे आपको इसके बाद आपको जो भी मेजर सब्जेक्ट होते हैं तो वहाँ पे सिलेक्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पे आप मिनिमम दो सब्जेक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद मेन सब्जेक्ट है उनमें से आपको यहाँ पे सब्जेक्ट को चूज करना होता है। यहाँ पर आप सब्जेक्ट जैसे चूज सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे इस आपको यहाँ पे फ़ोटो अपलोड करनी होती है। हम यहाँ पे फ़ोटो और जो सिग्नेचर है वो अपलोड कर देते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा कोड फिलअप करना है और यहाँ पे चेक मार्क पे क्लिक कर लेना है और रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे ये प्रिंट आउट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे प्रिंट आउट जैसे आप देखने को मिलेगा, आपको यहाँ पे इसका प्रिंट आउट निकाल लेना है तो और यहाँ आपको बाद में जाकर कॉलेज में आपको जमा करवाना होगा, ठीक है। अगर इस वीडियो में किसी प्रकार की अन्य जानकारी चाहिए तो आप हमें comment कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।